Hello everyone, mentor 365 YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। मैं saurabh yadav डिटेल में डिस्कस करूंगा dsssb government jobs के बारे में, या गवर्नमेंट टीचर आप किसी भी स्टेट में लगना चाहते हैं तो क्या क्वालिफिकेशंस होनी चाहिए। बेटा देखो, एक तो सैलरी बढ़िया, लगते ही अस्सी पचासी हजार रुपए सैलरी, विद प्रूफ मैं आपको दिखाऊंगा, मेरी पहली सैलरी भी दिखाऊंगा, हर साल कितनी सैलरी बढ़ती है वो भी मैं आपको बताऊंगा। कंपटीशन लाख गुना कम, बिल्कुल डायरेक्ट आप सिलेक्शन, और इतनी पढ़ाई तो आप करते ही हैं ध्यान से, बस थोड़ी सी आप गलती कहां कर देते हैं वो मैं आपको आज बताने वाला हूं। सबसे पहले सैलरी से देख लेते हैं ताकि आपको थोड़ा सा मोटिवेशन मिले। उससे पहले एक छोटी सी इंफॉर्मेशन है, जो बच्चे टीचिंग एग्जाम्स की dsssb की तैयारी कर रहे हैं पेपर वन के लिए गाइडेंस बैच से जुड़ सकते हैं। जो सीजीएल, सीपीओ और किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, कांस्टेबल हो गया, हरियाणा के एग्जाम्स हो गए, और भी कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स है, तो उनके भी गाइडेंस बैचेज application में अवेलेबल है। बार बार कोचिंग करने से बढ़िया है एक बार गाइडेंस बैच से जुड़ के जरूर देखना, बहुत फायदा मिलेगा। देखो मेरी स्टार्टिंग सैलरी क्या थी जब मैंने ज्वाइन करा, या किसी की भी जो ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर होता है, अस्सी हजार नौ सौ तिरानवे रुपए क्रेडिट हुए थे। ये अकाउंट में नहीं आए थे क्योंकि अकाउंट में जो कट के सैलरी आती है वो बहत्तर हजार तीन सौ सैंतालीस आती है। ये आपकी एनपीएस में पेंशन स्कीम होती है न्यू जो है, क्योंकि अभी ओल्ड तो है नहीं, जीपीएफ में तो कटते नहीं, वो सारी बातें आप बाद में समझेंगे। ये समझ लो कट के इन हैंड सैलरी ये थी, ग्रोस सैलरी ये थी। अब एक साल बाद जब हो गए लगभग इतने रुपए, चार हजार इकतालीस सौ रुपए बढ़ गए हैं। अब जो ग्रोस सैलरी है पिचासी हजार हो गई। भाई इतनी ही सैलरी सीजीएल में छियालीस सौ ग्रेड पे में सेम सैलरी मिलेगी। कहीं अगर कहीं ग्रुप सी या कहीं और कहीं पोस्टेड हो तो इससे कम ही मिलेगी। टीचर को इतना कम वैल्यू मत दो, कंपटीशन बहुत कम है। सीजीएल में जहां पैंतीस पैंतीस लाख फॉर्म आते हैं इस छियालीस सौ ग्रेड पे की नौकरी के लिए, वहां टीचर के लिए दस हजार पोस्ट, पांच, पांच सौ पोस्टों पे दस हजार फॉर्म आते हैं। देख लेना, tgt मैथ dsssb निकली हुई है, दस हजार बारह हजार बच्चे देने जाएंगे। अब समझ लो इसकी एलिजिबिलिटी क्या है। सबसे पहले मैं बता देता हूं, क्योंकि मैं खुद tgt हूं, तो tgt के लिए आपके पास ग्रेजुएशन होना चाहिए प्लस दो साल का बीएड। जो अभी ग्रेजुएट हैं, चाहे एक दो साल गैप भी कर लिया, बीएड जरूर कर लो, बाद में खुद कहोगे सर आपने कहा था बीएड कर ली और टीचर लग गए। अभी केवीएस में हमारे बैच से सिलेक्शन भी हुआ एक लड़की का। अभी सीटेट भी चाहिए इसके लिए। बीएड जब आप चाहे फर्स्ट ईयर में हो सेकंड ईयर में, आप बीएड के साथ सीटेट आपको करना पड़ेगा। ग्रेजुएशन में एक ध्यान रखना, अगर ऑनर्स कर रहे हो, मैथ ऑनर्स कर रहे हो, तो आप मैथ के लिए एलिजिबल हो।
केमिस्ट्री या फिजिक्स ऑनर्स करो तो चार सेम एक सब्जेक्ट और पढ़ लेना। मान लो फिजिक्स ऑनर्स कर रहे हो तो चार सेम केमिस्ट्री जरूर पढ़ लेना, वरना बाद में पछताओगे, tgt साइंस नहीं भर पाओगे। tgt साइंस के लिए चार सेम फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी तीनों में से कोई दो सब्जेक्ट चार सेम होने चाहिए। ऐसे ही एसएसटी वालों के साथ है, अपना एक बार क्राइटेरिया पहले देख लेना। अगर आपने बीए करी है और छह के छह सेम इंग्लिश पढ़ी है तभी आप एलिजिबल हो आप tgt इंग्लिश देने के लिए। अगर आपने बीएससी करी है, सिर्फ दो सेम इंग्लिश पढ़ी है, आप नहीं दे सकते tgt इंग्लिश, ये चीज समझ लेना। उसके बाद पीजीटी के लिए दिल्ली में क्या है, कोई सीटेट नहीं चाहिए, कोई बीएड नहीं चाहिए, बस ग्रेजुएशन हो, पोस्ट ग्रेजुएशन हो, ट्वेल्थ में तीनों में आपके कुछ परसेंटेज का क्राइटेरिया है, शायद पचास परसेंट है, साठ परसेंट, वो एक बार देख लेना। अगर साठ परसेंट से कम है तो बीएड मांगा हुआ है। सीटेट तो होता ही नहीं है पीजीटी के लिए। पीजीटी ट्वेल्थ तक पढ़ाते हैं, इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ को पढ़ाते हैं और tgt टेंथ तक पढ़ाते हैं। मेरा मानना है एमएस पोस्ट ग्रेजुएशन से पहले बीएड कर लेनी चाहिए। जैसे मेरी पोस्ट ग्रेजुएशन तो अभी खत्म हुई है, एमए पॉलिटिकल इस साल खत्म हुई है, लेकिन अब मैंने बीएड पहले कर ली थी तो मैं tgt लग गया। अगर मैं पोस्ट ग्रेजुएशन पहले करता, और क्योंकि वैकेंसी पीजीटी की पाँच दस पंद्रह ऐसे आती हैं, अभी चौदह वैकेंसी आई है पॉलिटिकल साइंस में, मैथ में तो मात्र पाँच सात वैकेंसी, चार वैकेंसी है शायद, tgt में साढ़े चार सौ, कई गुणा, तो ये चीज ध्यान दे लेना। पीआरटी में क्या होता है, एक चीज और समझो, टीचिंग जॉब्स में drawing teacher, music teacher, physical education का टीचर लगना बहुत आसान है, कंपटीशन और भी काफी कम है, तो एक बार उनको भी ध्यान में रख के, क्योंकि आप देखो सीजीएल की तो तैयारी कर ही रहे हो, साथ साथ अपने किसी कोर्स में एडमिशन लेके तैयारी चलते रहना, तो क्या दिक्कत है। पीआरटी के लिए ट्वेल्थ चाहिए, दो साल का डिप्लोमा चाहिए एलिमेंट्री एजुकेशन में, या चार साल वाला डिप्लोमा हो तो भी चलेगा। प्लस अभी एक नोटिफिकेशन आया था, बाकी अभी ओरिजिनल Dsssb का नोटिफिकेशन आएगा तो पता चल जाएगा, जिन्होंने बीएड कर रखी है वो भी एलिजिबल है। प्लस सीटेट पेपर वन होना चाहिए, इसके लिए सीटेट पेपर टू होता है एट, सिक्स टू एट्थ का, वो होना चाहिए, इसके लिए सीटेट पेपर वन। मैथ साइंस वालों का एक सीटेट होता है, तो जिन्होंने सीटेट कर रखा है और ग्रेजुएशन में मैथ भी पढ़ा था, फिजिक्स भी, केमिस्ट्री भी, क्योंकि एमडीयू में पास कोर्स होता है, वहां चारों सब्जेक्ट पढ़ते हैं, तीनों पढ़ते हैं, फिजिक्स केमिस्ट्री, तो छह के छह सेम, तो आप मैथ भी भर सकते हो, साइंस भी भर सकते हो, ये चीज समझ लो, ठीक है। तो भाई बढ़िया वैकेंसी होती है टीचर की, बढ़िया सैलरी होती है, सुकून, मतलब ये समझ लो बिल्कुल आराम की नौकरी, छह साढ़े छह घंटे की नौकरी, मेहनत करोगे, इज्जत का है, बच्चों को पढ़ाओगे, आपको एक अंदर से खुशी, आत्मा आपको खुशी मिलेगी जब आप उन बच्चों को पढ़ाओगे तब, ठीक है। तो आप बढ़िया तरीके से तैयारी करें और बाकी गाइडेंस बैच भी चल रहे हैं एप्लीकेशन में, जिनको जुड़ना है जुड़ सकते हैं, तो जुड़े रहे mentor 365 परिवार के साथ। Thank you, bye bye, take care, जय हिंद।